जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करूंगा बहुत अच्छे होंगे, बहुत बेहतरीन होंगे। आरती, समीर अंसारी, अंश, Sameem Ansari, Meera Markam, CG, Satish Nagar, my first choice SSF, Kirti Kushwaha, सभी प्यारे दोस्तों का स्वागत है। और आज की क्लास में प्यारे बच्चे हम पढ़ने जा रहे हैं आपका दक्षिण भारत के मंदिर और भारत के जो प्रमुख शोध संस्थान हैं जिनसे लगातार प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। ठीक है, आगे देखेंगे। तो प्यारे बच्चे दक्षिण भारत के मंदिर शुरू करेंगे। कल हमने पिछली क्लास में उत्तर भारत के मंदिर पढ़े हैं। जिन बच्चों ने उत्तर भारत के मंदिर नहीं पढ़े हैं वो जरूर वहां से पढ़ना। ठीक है, आज हम लोग शुरू कर रहे हैं दक्षिण भारत के मंदिर में। इधर तो मंदिर लिखे हुए हैं और कहीं-कहीं सभी के संस्थापक नहीं है, लेकिन कुछ प्रमुख मंदिर जिनके संस्थापक पूछे जाते हैं बार-बार उनके लिखे हुए हैं, तो वो आपको पढ़ने ही होंगे। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं किसकी? मीनाक्षी मंदिर की। मीनाक्षी मंदिर को किसने बनवाया है? वो पांड्य शासकों ने बनवाया है। किसने? पांड्य शासकों ने बनवाया है। और मीनाक्षी मंदिर को ही प्यारे प्यारे बच्चे हम लोग किस नाम से, अगर बात करें मीनाक्षी मंदिर को किस नाम से हम जानते हैं? मीना अम्मा। क्या बोलोगे? मीना अम्मा या फिर मीनाक्षी सुंदरेश्वर। क्या बोलोगे? मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर भी इसको कहा जाता है। मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर भी इसको कहा जाता है। ठीक है, कहां पर स्थित है? तमिलनाडु में। बनवाया किसने है? पांड्य शासकों ने बनवाया है। कौन से देवी के लिए है या देवता के लिए है? तो भगवान शिव और पार्वती के लिए। इनके लिए भगवान शिव और पार्वती के लिए ये प्रसिद्ध है। ठीक है, मीनाक्षी, क्या बोलेंगे? मीनाक्षी, पर्यायवाची भी है उनका। वृद्धेश्वर मंदिर किसने बनवाया है? राजराज चोल ने, इसीलिए इसको राजराज चोल या राजराज चोलेश्वर मंदिर भी हम कहते हैं। पेरू विटोयार कोविल के नाम से, पेरू वुटेयार कोविल के नाम से किस मंदिर को जाना जाता है? पेरू वुटेयार कोविल के नाम से वृद्धेश्वर मंदिर को जाना जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चे, याद रख लेना। किनके लिए है? अगर आपको पता करना है, भगवान शिव जी के लिए है। किनके लिए है? भगवान शिव जी के लिए ये है। और देवी लक्ष्मी जी के लिए श्रीपुरम गोल्डन टेम्पल, इसी को हम श्रीपुरम स्वर्ण मंदिर भी कहते हैं। ये किनके लिए है? आपका लक्ष्मी जी के लिए है। किसने बनवाया? चोल शासकों ने बनवाया। और आप लोगों को पता होगा प्यारे बच्चे, जो स्वर्ण मंदिर है वो कहाँ पर स्थित है? एक बार बताएं फटाफट से कि स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है।
तो आप कहेंगे भैया जी स्वर्ण मंदिर है हमारा अमृतसर में स्थित। तो अमृतसर में जितना स्वर्ण लगा हुआ है वो लगभग साढ़े सात सौ के जी के करीब है। इस श्रीपुरम गोल्डन टेम्पल में जो सोना लगा हुआ है वो पंद्रह सौ किलो के करीब लगा हुआ है, समझ रहे? करीब पंद्रह सौ के जी सोना यहाँ पर लगा हुआ है। किसने बनवाया है? चोल शासकों ने बनवाया है। एकम्बेश्वर मंदिर कहाँ है? वो तमिलनाडु में। तो मीनाक्षी, वरदेश्वर, श्रीपुरम गोल्डन टेम्पल और एकेश्वर मंदिर ये कहाँ पर है? आपका तमिलनाडु। मामल्लपुरम, ये बड़ा महत्वपूर्ण है। इसी को प्यारे बच्चे हम मामल्लपुरम को महाबलीपुरम के नाम से भी जानते हैं, महाबलीपुरम के मंदिर। और मैं आपसे अभी क्वेश्चन पूछने वाला हूं एक कि महाबलीपुरम के मंदिरों को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में कब शामिल किया? एक बार आप बोलेंगे, ठीक है, करा देंगे, एवरीथिंग पॉसिबल। नोट भैया स्क्रीनशॉट ले लो, ये मेरे नंबर पर भेज दो, इनका करा देंगे भैया। महाबलीपुरम, ठीक है, तो महाबलीपुरम प्यारे बच्चे कब आपका यूनेस्को में, तो याद रख लेना 1984 में। यही मामल्लपुरम महाबलीपुरम को ही बोलते हैं। यहाँ पर और भी एक मंदिर बहुत प्रमुख है, सोर मंदिर, इसी महाबलीपुरम में है सोर मंदिर है, गणेश रथ मंदिर है। ये कहाँ के प्रसिद्ध है? ये आपके प्यारे बच्चे तमिलनाडु के ही प्रसिद्ध है, ठीक है। आगे आएंगे तो नरसिंह वर्मन द्वितीय ने इनको बनवाया है। गंगकोंड चोलपुरम मंदिर, ये राजेंद्र चोल की उपाधि थी। एसएससी ने स्टैटिक जीके में क्वेश्चन पूछा हिस्ट्री बारे में, गंगकोंड चोल के नाम से किसको जाना जाता था? राजेंद्र चोल को। नल्लई अपार मंदिर कहाँ का है? तमिलनाडु का। रंगनाथ स्वामी मंदिर है और ऐरावतेश्वर मंदिर है, ये किसके हैं प्यारे बच्चे? तमिलनाडु के मंदिर है, ठीक है। क्या बोलेंगे? मामल्लपुरम, गंगकोंड चोलपुरम, नल्लई अपार मंदिर, रंगनाथ स्वामी मंदिर और ऐरावतेश्वर मंदिर कहाँ के हैं? तो हमेशा याद रखेंगे तमिलनाडु के मंदिर हैं, ठीक है। आगे आएंगे कर्नाटक। कर्नाटक के मंदिरों की अगर हम बात करते हैं प्यारे बच्चे, तो एक मंदिर है धर्मस्थल मंजुनाथेश्वर मंदिर। क्या बोलेंगे? धर्मस्थल मंजुनाथेश्वर मंदिर कहाँ का है? ये कर्नाटक का है। विरूपाक्ष मंदिर बहुत महत्वपूर्ण है, बहुत पूछा जाता है, भगवान शिव जी के लिए है और भगवान शिव जी के एक रूप के लिए है, उनको बोलते हैं विरूपाक्ष में, ये भी नोट कर सकते हैं आप, पंपापति। भगवान शिव जी के इन रूप को क्या कहा जाता है? पंपापति कहा जाता है। तो पंपापति रूप के लिए कौन सा मंदिर है? आप कहेंगे वो विरूपाक्ष मंदिर है जी, भगवान शिव जी के लिए। किसने बनवाया है? चालुक्य विक्रमादित्य द्वितीय। दरअसल में विक्रमादित्य नहीं बनवाया, इनकी पत्नी थी, इनकी वाइफ थी, जो दूसरे विक्रमादित्य थे, चालुक्यों में इनकी वाइफ थी लोक महादेवी। क्या नाम था? लोक महादेवी इनकी पत्नी थी। कौन थी ये? पत्नी थी। इन्होंने बनवाया था आपका किसको? विरूपाक्ष मंदिर को। बहुत महत्वपूर्ण है ये। उडुपी श्री कृष्ण मंदिर कहाँ का है? कर्नाटक का। विट्ठल मंदिर किसने बनवाया? राजा देवराय द्वितीय ने बनवाया है। ये जरूर याद करना, मैंने जो बहुत महत्वपूर्ण मंदिर हैं उनके संस्थापक आपको बताए हैं। Everything possible, too much, thank you, very good R K Jaiswal ji, बहुत शानदार। सोनू सिंघानिया वेरी गुड। वेदांत सिंह कह रहे हैं गुड मॉर्निंग भैया, गुड मॉर्निंग खत्म हो गई, ठीक है चलो आगे बोलेंगे। यहां तक की बात में कोई दिक्कत? तो उडुपी श्री कृष्ण मंदिर, विट्ठल मंदिर कहाँ के हैं? राजा देवराय द्वितीय ने बनवाया, कहाँ पे? कर्नाटक में है। चेन्ना केशव मंदिर कहाँ पर है प्यारे बच्चे? तो आप कहेंगे भैया जी कर्नाटक में स्थित है, ठीक है, आराम से एक बार नोट कर लेंगे। चलो भाई योगेंद्र कश्यप जी बहुत बढ़िया। हम्म, चलो आगे आएंगे। केदारेश्वर मंदिर कहाँ पर है जिसको बनवाया गया है आपका वीर बल्लाल होयसल राजा ने, तो ये कर्नाटक में है। हजारा राम मंदिर कहाँ पर है प्यारे बच्चे? वो कर्नाटक में है। और संस्थापक सिर्फ आप उन्हीं के याद करना जो मैंने आपको नोट कराए हैं। बहुत बढ़िया। गुरुजी जैव संरक्षित क्षेत्र और बांधों से बहुत प्रश्न आते हैं, तो बेटा बांध आपने उसमें ज्योग्राफी में नहीं पढ़े, जब आपको पता बांधों से बहुत प्रश्न आते हैं तो ज्योग्राफी में पार्ट है ना, वहाँ पढ़ लेना चाहिए था तुमको, और अब तक नोट्स बना लेने चाहिए थे। देख के एसएससी कैसे क्वेश्चन पूछता है। एसएससी तो झीलों से भी क्वेश्चन पूछता है। करा दे मैंने तीन बजे एक प्रैक्टिस सेट में सूर्यधार झील कहाँ है, अंशुपा झील कहाँ है, रेणुका झील कहाँ है, चिल्का नहीं पूछती एसएससी। <laughs> ऐसी झरने पूछती है जो आप जानते हो, जोग नहीं पूछेगी तुमसे, कुंचिकल नहीं पूछेगी, <laughs> गोकक जलप्रपात नहीं पूछेगी, कुछ और पूछता है भैया। देखो आप एक बार प्रीवियस ईयर आपने देखा होगा तो आप लोगों को समझ में आएगा कैसा परीक्षा प्रश्न पूछा दिया है, ठीक है। चलें आगे, नेक्स्ट है केरल। बोलेंगे भी फटाफट से। केरल की बात कर रहे हैं, कह रहे सर आप करा दो। प्यारे बच्चे मैं आपका प्रैक्टिस सेट तीन बजे आप लोगों को हमेशा रिकमेंड करता रहा, और इस तीन बजे के प्रैक्टिस सेट में शायद कोई भी ऐसा बांध, कोई भी ऐसा जलाशय नहीं बचा हुआ है। मैं आपसे हमेशा से कहता था तीन बजे के सेट को कर, करो, नहीं आपने किया, आपको लगा वो वर्थलेस हो या कुछ भी आपको लगा हो, आपने नहीं किया होगा, तो वो मेरे दोस्त आपकी अपनी नैतिक जिम्मेदारी है कि आपको क्या करना था। नहीं किया है, आपको लगा होगा कोई और सोर्स आपके पास अच्छा है उसको तैयार करने का, तो आपने वो किया होगा। तो जो आपने किया हो, जो हम करते हैं वही लौट के आता भी है।
क्यों डरना है? <laughs> केरल, पद्मनाभ स्वामी मंदिर किसने बनवाया है? मार्तंड वर्मा ने। बहुत प्रसिद्ध मंदिर है आपका। क्या? पद्मनाभ स्वामी मंदिर भगवान विष्णु जी के लिए। क्या बोलेंगे? भगवान विष्णु जी के लिए। अच्छा, इस बात को तो आप जानते होंगे, भगवान विष्णु और भगवान शिव के जो उपासक हैं, मैं आपको एक बार नोट करा देता हूँ, ऐसे क्वेश्चन भी कई बार देखे गए हैं। जो शैव धर्म को लोग मानते हैं, शैव धर्म को लोग मानते हैं, उनको कहा जाता है आपका नयनार, ठीक है। और इन संतों की संख्या कितनी बताई गई है? शैव संतों की संख्या तिरसठ बताई गई है। लेकिन अलवार कौन लोग हैं? जो भगवान विष्णु को मानने वाले हैं, भगवान विष्णु की पूजा करते हैं, यानी उनको हम बोलते हैं वैष्णव। क्या बोलते हैं? वैष्णव। इनकी संख्या कितनी बताई गई है? इनकी संख्या बारह बताई गई है। तो याद रखेंगे हमेशा, अलवारों की संख्या, अलवार संतों की संख्या कितनी? बारह है। नैनार संतों की संख्या तेरह है। नैनार कौन है? भगवान शिव के उपासक, जिनको हम शैव बोलते हैं, और भगवान विष्णु के उपासक हैं आपके प्यारे बच्चे कितने? बारह। तो केरल में मार्तंड वर्मा ने बनवाया। सबरीवाला मंदिर किसने बनवाया? राजा राजशेखरा ने बनवाया। बड़ा चर्चित मंदिर रहा। पिछले वर्ष के आप प्रश्न देखोगे तो बहुत सारे प्रश्न पूछे गए, ठीक है। सर तीन बजे के सेट की पीडीएफ कहाँ मिलती है? नहीं प्यारे बच्चे, उसमें सिर्फ क्वेश्चन मिलते हैं। जो मैं उसमें पढ़ाता हूँ वो उन बच्चों के लिए जो मेहनत करते हैं, ठीक है। बोलेंगे भाई आराम से, वो बच्चे खुद ही नोट करते हैं। सबरीमाला मंदिर देखो इतना चर्चित रहा, आप सब लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो प्रवेश था महिलाओं का वो वर्जित था। जानते हो इस बात को? थम्स अप करो। और कौन से भगवान जी के लिए है ये भी बताना। तो ये भगवान जी के लिए हैं, कौन से? अयप्पा देवता हैं। कौन से हैं? अयप्पा देवता हैं। और आप लोग जानते हो कि भगवान शिव जी और भगवान विष्णु जी ने एक मोहिनी का रूप धरा था। तो मोहिनी के रूप को देख करके भगवान शिव जी जब उनका इजैकुलेशन हो गया तो किसका जन्म हुआ? तब आपका अयप्पा देवता का जन्म हुआ, ठीक है। और इसीलिए किसने बनवाया? राजा राजशेखरा ने इसको बनवाया है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने ही इनका पालन पोषण भी किया था अयप्पा का। बाद में ब्रह्मचारी हो गए, फिर उन्होंने देवत्व को प्राप्त कर लिया। वदम कुनाथम मंदिर ये कहाँ का है प्यारे बच्चे? केरल का है। अट्टुकल भगवती मंदिर, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, कौन से मंदिर को महिलाओं का महिलाओं का सबरीमाला कहा जाता है? कौन सा मंदिर है जहां पर सिर्फ महिलाओं का प्रवेश है? तो वो कौन सा है? वो अट्टुकल है। सबरीमाला मंदिर कहाँ है? केरल में। पद्मनाभ स्वामी मंदिर कहाँ पर है? ये केरल में है, ठीक है। आंध्र प्रदेश की बात करेंगे, भगवान भगवान वेंकटेश्वर मंदिर, अहोबिलम मंदिर और लेपाक्षी मंदिर, ये किसने बनवाए हैं आंध्र प्रदेश में? श्री कृष्ण देवराय। और ये चालुक्य वंश ने बनवाया है। भैया जी कभी कभी वंश का नाम लिखा रहता है, राजा का नाम नहीं लिखा रहता।
है ना। तो यहाँ पर आप एक इंपॉर्टेंट बात याद रख लेना प्यारे बच्चे, जब किसी राजा के बारे में सही से वर्णन नहीं मिलता कि पक्का या कई राजाओं ने थोड़ा थोड़ा काम कराया हो, तो उसके लिए हम वंश का क्या कर देते हैं, जिक्र कर देते हैं। तो लेपाक्षी मंदिर हो गया, ठीक है। अब हम बात करें भगवान वेंकटेश्वर मंदिर की, तो ये जानते हैं आप लोगों ने नाम सुना होगा तिरुपति मंदिर का, जो तिरुमला पहाड़ियों पर है, और ये तिरुपति मंदिर ही है, तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर है। आप लोग जानते होंगे सबसे ज्यादा चढ़ावा किस मंदिर पर आता है, वो यही है तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर, ठीक है। भगवान वेंकटेश्वर इन्हीं को बोलते हैं। और प्यारे बच्चे और क्या बोल सकते हैं हम, हाँ कहाँ स्थित है, ये चेतूर में स्थित है। चेतूर कहाँ पर, आपका आंध्रा में स्थित है। चेतूर आंध्रा प्रदेश में ये स्थित है तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिर, अहोबिलम मंदिर, लेपाक्षी मंदिर, कोई दिक्कत। और वेंकटेश तो आप जानते ही होंगे किनको कहा जाता है, भगवान विष्णु को कहा जाता है, ठीक है। चलो भाई आगे, सिंगचल मंदिर, यांगती मंदिर, कानी पकम विनायक मंदिर, मंगलगिरी थोटाद्री मंदिर और श्री पद्मावती अम्मीवारी मंदिर। बहुत महत्वपूर्ण नहीं है लेकिन एक बार पढ़ के रहेंगे। सिंगचल, यांगती, कानीपक्कम, मंगलगिरी मंदिर कहाँ पर है, ये आंध्रा में स्थित है। क्या बोलेंगे, आंध्रा में स्थित है। बोलेंगे आगे। प्यारे बच्चे ड्रीम मोटिवेशन हमारी ऐसी कोई क्लास नहीं चल रही है, बताएंगे एक बार तेलंगाना, प्लीज टॉपिक से रिलेटेड चीजें पूछा करो। सुल्तान और बादशाह में कोई अंतर है? जो अंतर राजा और महाराजा में है वही अंतर सुल्तान और बादशाह में है अरबी भाषा में। राजा से भी बड़ा कौन, महाराजा। एक राजा जब दूसरे राजा को भी जीत ले तो वो महाराजा बनता है, जब उसका क्षेत्र उससे बड़ा हो, सबसे बड़ा जिसका क्षेत्र हो। यही अंतर है सुल्तान की उपाधि धारण करके जो बाद में अन्य सुल्तानों को हराए तो वो बादशाह बन जाता है, ठीक है। ऐसा कोई टॉपिक तो हमारा चल नहीं रहा था, फिर भी तुम पता नहीं क्या कुछ भी, तुमको कोई भेजता तो नहीं है। <laughs> गुरुजी यूएन और यूएनओ दोनों सेम है क्या? बिल्कुल ऑल इन वन एकदम सेम है। आगे आएंगे तेलंगाना, तेलंगाना की बात करेंगे, रामाप्पा मंदिर, ठीक है। मुझे बताएंगे रामाप्पा मंदिर यूनेस्को की विश्व विरासत सूची का कौन सा स्थल बना है? आप लोगों ने पढ़ा होगा यूनेस्को में भारत के कितने स्थल है प्यारे बच्चे, चालीस हैं। तो ये बोलेंगे भी फटाफट से, क्या बोलेंगे आप, जो रामाप्पा मंदिर है प्यारे बच्चे, आप कहेंगे भैया जी ये चालीसवां स्थल बना है। कौन सा? चालीसवां स्थल बना। जानते हैं इस बात को? Very good. और ये किसने बनवाया? काकतीय वंश के रेचारला रुद्रदेव ने बनवाया। संगमेश्वर मंदिर किसने बनवाया है? बहुत इंपॉर्टेंट है संगमेश्वर मंदिर। आप इसमें महत्वपूर्ण ये समझना, जिनके संस्थापक दिए हुए हैं वो सभी महत्वपूर्ण हैं।
संगमेश्वर मंदिर महाराजा सत्याश्रय विजयादित्य ने बनवाया। जोगुलम्बा मंदिर किसने बनवाया? बादामी के जो चालुक्य थे, ठीक है। सालेश्वर लिंगैया स्वामी मंदिर, चिलकुर बालाजी मंदिर, या बोले केसर गुट्टा मंदिर, क्या बोलोगे? केसर गुट्टा मंदिर। ये किसने बनवाया है आपका? इसके बारे में वर्णन नहीं है तो ये बहुत महत्वपूर्ण भी नहीं है। क्या बोलोगे? बादामी के चालुक्यों ने बनवाया है जोगुलम्बा और संगमेश्वर सत्याश्रय ने। रामाप्पा मंदिर काकतीय वंश का, किसका है? काकतीय वंश का, मोस्ट इंपोर्टेंट है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे आएंगे भैया, आगे आएंगे तो आप कहेंगे महाराष्ट्र, क्या बोलेंगे? महाराष्ट्र की बात करते हैं प्यारे बच्चे। महाराष्ट्र की बात हम करें कि साई बाबा मंदिर, क्या बोलेंगे? साई बाबा मंदिर। और साई बाबा आप बता सकते हैं कि कितने साल पहले रहे होंगे लगभग, एक आइडिया लगाओ, सौ साल पहले, दो सौ साल पहले, तीन सौ साल पहले, चार सौ, पाँच सौ, छह सौ साल पहले, बताएंगे एक बार। साई बाबा मंदिर और घृष्णेश्वर मंदिर किसने बनवाया है? ये आपके महाराष्ट्र के मंदिर है। शिरडी जानते हैं ना, साई बाबा मंदिर कहाँ पर है? ये शिरडी में है, शिरडी में है। कहाँ पर है? शिरडी में स्थित है। घृष्णेश्वर मंदिर कहाँ, किसने बनवाया? मालोजी राजे भोसले ने, भोसले, माजी जी राव भोसले, क्या बोलेंगे? ये कौन थे? छत्रपति शिवाजी के दादा थे। जैसे आप कई बार पढ़ लेते हो, उनके दादा तो दादा कौन देव थे, नहीं, उनके दादा कौन थे? मालोजी थे, ठीक है। आगे आएंगे। त्र्यंबकेश्वर मंदिर किसने बनवाया है? ये नाना साहिब जो थे आपके, नाना साहिब ने बनवाया। कहाँ पर प्यारे बच्चे? महाराष्ट्र में। बहुत महत्वपूर्ण है तीनों ही, तीनों बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। आगे आएंगे। यामाई देवी मंदिर कहाँ पर है प्यारे बच्चे? यामाई देवी हमारा कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। सिद्धि विनायक मंदिर एक बार मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है। सिद्धि विनायक मंदिर कौन से देवता के लिए है? विट्टू और देउवाव पाटिल, क्या बोलोगे? विट्टू और देउवाव पाटिल, ठीक है। भैया क्या साई बाबा सच में भगवान थे? हाँ हो सकते हैं बिल्कुल, क्यों नहीं हो सकते, क्यों नहीं हो सकते, बिल्कुल हो सकते हैं। देखो पूछने को मेरे दोस्त भगत सिंह कुछ भी पूछ सकता है, एवरीथिंग। जीएस का कोई एक सार तो है नहीं कि भाई फिक्स इतना है तो हम उसको तैयार कर ले, पूछने को वो कुछ भी पूछ सकता है। अभी भी आपकी परीक्षा में आप जाओगे कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आपने नहीं पढ़ी होंगी, और वो हमेशा रहेगा। मैं भी जाऊंगा वो मेरे लिए भी होंगे, वो सभी के लिए होंगे, ठीक है। डिम लाइट में पढ़ना सही रहता है या एनफ लाइट में? बेटा अंधेरे में पढ़ो, एकदम गुप्त अंधेरे में, जब कुछ अक्षर ना दिखे तब सोचो तुम्हारे अंदर दिव्य ज्योति आएगी, शक्ति आएगी आपके अंदर काली माँ की।
चलो, भीमा शंकर ज्योतिर्लिंग मंदिर कहाँ पर है आपका प्यारे बच्चे? महाराष्ट्र में है। किन्होंने बनवाया था? छत्रपति शिवाजी महाराज ने बनवाया था। बार बार करण आप इसको रिवाइज करेंगे तब याद होगा प्यारे बच्चे, ठीक है, जब आप इसको रिवाइज करेंगे तब याद होगा। गोवा की बात करेंगे प्यारे बच्चे, क्या बोलेंगे? गोवा की बात करेंगे, गोवा में है आपका प्यारे बच्चे, हाँ बिल्कुल सही उत्तर आया है स्मृति सिंह जी, गणेश जी के लिए है सिद्धि विनायक, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया वंदना सविता। <laughs> अपना शिवम बिल कह रहे हैं सर ऐसे लोग ये कहाँ से आते हैं? भैया इसी धरती से आते हैं। <laughs> मंगेसी मंदिर याद रखेंगे प्यारे बच्चे, सप्तकोटेश्वर मंदिर गोवा का है, कामाक्षी मंदिर कहाँ है? गोवा का है। और मंगेसी मंदिर अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, ये कौन है? भगवान शिव के अवतार माने गए हैं। कौन माने गए हैं? भगवान शिव के ये अवतार माने गए हैं मंगेसी। और बड़ा चर्चित मंदिर है, गोवा का सबसे महत्वपूर्ण है। एसएससी जेई ने इस बार पूछा है, एसएससी एमटीएस ने भी क्वेश्चन पूछा है मंगेसी मंदिर से ही, ठीक है। सप्तकोटेश्वर मंदिर, कामाक्षी मंदिर। नेक्स्ट, पश्चिम बंगाल की हम बात करेंगे, कालीघाट काली मंदिर, एसएससी ने क्वेश्चन पूछा, सबसे बड़ा प्लेटिनोरियम यानी कि जो सबसे बड़ा मंदिर है, जो एक तो हो गया अक्षरधाम, लेकिन सबसे बड़ा लिखा हुआ है, sorry, temple of Vedic planetarium किस मंदिर का सबसे बड़ा है, ठीक है, प्लेनेटोरियम यानी कि जो वेदों के बारे में बहुत सारे प्रांगण लिखे गए हैं, वो कालीघाट मंदिर यानी काली देवी के लिए मंदिर है। और इसी में प्यारे बच्चे मूर्ति तो नहीं लगी हुई है, लेकिन काली देवी ना आप जानते होंगे भगवान शिव के ऊपर जो पैर रखा वो वाली ओरिजिनल प्रतिमा यहाँ पर है। यहाँ के बाद में सब जगह शुरू हुई है। और काली देवी के लिए हमारे पूरे भारत में कितनी इक्यावन शक्तिपीठ है। जैसे भगवान शिव के लिए कितने बारह ज्योतिर्लिंग है ना, ऐसे ही इक्यावन शक्तिपीठ है। कितनी पीठ है तो आप कहेंगे इक्यावन शक्तिपीठ है जी। अग्नि मंदिर कहाँ पर है? वो पश्चिम बंगाल में है। बेलूर मठ है वो पश्चिम बंगाल में है। विष्णुपुर मंदिर है वो पश्चिम बंगाल में है, ठीक है। ड्रीम मोटिवेशन कह रहे सर आप भगवान को मानते हैं? हाँ जी बिल्कुल मानता हूँ मैं। विष्णु मंदिर है, बेलूर मठ है, अग्नि मंदिर है, ये टेम्पल ऑफ वैदिक प्लेनेटोरियम है यानी कालीघाट काली मंदिर है। ओके चलो, सब मानते हैं, कौन नहीं मानता? जो नहीं मानता वो आडंबर करता है, मानता वो भी है। जब कठिन विपत्ति का दौर आता तो उसको भी वही याद आते हैं। <laughs> और ये वास्तविक है। नहीं तो आप सोचो ना, विज्ञान का कोई ऐसा पहलू ये नहीं बता पाया कौन सी चीज़ कैसे आई होगी और कैसे संभव है बगैर स्रोत के कुछ आना। <laughs> चलो गुजरात की बात करेंगे प्यारे बच्चे, सोमनाथ मंदिर है जो कि बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। द्वारिकाधीश मंदिर है जहाँ भगवान श्री कृष्ण जी रहे थे। अंबाजी मंदिर है, ये कहाँ पर है? ये गुजरात के मंदिर हैं। कहाँ के हैं बोलेंगे भाई? क्या बोलेंगे? गुजरात के हैं अंबाजी मंदिर। बेलूड़ सर मठ है या मंदिर है? मंदिर भी है, मठ भी है, दोनों है। ठीक है। रुक्मणी देवी मंदिर भगवान श्री कृष्ण से आप याद कर सकते हैं कि दुर्वासा ऋषि ने जब उनको श्राप दे दिया कि उनको प्यास लगी, भगवान शिव ने, वो भगवान कृष्ण जी ने गंगा जी का पानी उनको पिला दिया, तो क्या बोलते हैं, दुर्वासी जी को गुस्सा आ गया। रुक्मणी देवी मंदिर है वहाँ। सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर है आपका, लेकिन सूर्य मंदिर के नाम पर आप फिर से उड़ीसा नहीं लिखेंगे, समझ रहे हैं बात को। और क्या बोलोगे, सामलाजी मंदिर कहाँ पर है? ये गुजरात में है। कौन सा? सामलाजी मंदिर कहाँ पर है? क्या बोलेंगे? वो गुजरात में है। ठीक है। उड़ीसा, अजय सपना कह रहे हैं मैं नहीं मानता भगवान नहीं होता है। अच्छा, और तुमसे पूछा किसी ने? <laughs> अपना आप ही अपनी राय दे रहे हो उनसे। चलो मुझसे पूछा, मैंने बता दिया है। चलो भाई महमूद बहराइच, आप ट्रिक बनाएंगे इसकी अपना आप मंदिर की, आप भी बना सकते हैं। उड़ीसा, उड़ीसा के प्यारे बच्चे जगन्नाथ मंदिर है जो कहाँ पर है? पुरी में स्थित है। कहाँ पर है? पुरी में स्थित है। वो मंदिरों की ट्रिक नहीं बना सकता प्यारे बच्चे, है ना, ये आप ही को बनानी होंगी। अच्छा नहीं लगता मुझे, खुद ही ठीक नहीं लगता मंदिर कोई ट्रिक बनाए, तो उसमें कोई फनी ट्रिक बनेगी। तो देखो ध्यान से, पुरी, पुरी में क्या है प्यारे बच्चे हमारे? चार धाम जानते हैं आप? चार धाम जानते हो जो आदि गुरु शंकराचार्य जी ने स्थापित किए। जब देश में जैन लोग और बौद्ध लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी तो आदि गुरु शंकराचार्य जो थे उन्होंने सनातन धर्म की स्थापना के लिए पूरे भारत का भ्रमण किया। एक बच्चा चला था, एक बच्चा था, ठीक है, सब कुछ याद किया, सब कुछ कंठस्थ किया, वेदों को पढ़ा, सबको पढ़ा, वेदांगों को पढ़ा, अपना दर्शन भी दिया, अद्वैतवाद का दर्शन। तो व्यक्ति करे तो वो समझ सके और याद भी कर सकता है। लेकिन आप में से कुछ बहुत सारे कमजोर होते, कहते भैया जी इसको कैसे याद करेंगे, उसको कैसे याद करेंगे। तो मेरे दोस्त आप लोगों को मुझे लगता है कि बहुत शर्म आनी चाहिए इस बात के लिए, कैसे याद करेंगे। आप सोचो कैसे याद किया जाता है, कैसे ही याद हो सकता है। अब इसके लिए आप दीवारों पे इसको लिख दें, आप इसको सड़क पे लिख दें तो नहीं याद होगा। आप किसी चीज़ को जब स्वाध्याय करेंगे, रिवीजन करेंगे, तब वो याद होगा। ओके, जगन्नाथ मंदिर चार धाम कहाँ कहाँ पर है हमारे? एक तो बद्रीनाथ हो गए भैया, बद्रीनाथ जो उत्तराखंड में है। एक द्वारकाधीश हो गए आपके, जो अभी बताया मैंने गुजरात में है, ठीक है। एक हो गया आपका पुरी, पुरी बोलते हैं जगन्नाथपुरी को, ये जगन्नाथपुरी है जो उड़ीसा में है। और चौथे कौन है? चौथे हैं रामेश्वरम जो तमिलनाडु में है। क्या? रामेश्वरम कहाँ पर है? तमिलनाडु में। पुरी उड़ीसा में है, द्वारका गुजरात में, बद्रीनाथ उत्तराखंड में। ये चार धाम है। बोलेंगे भाई फटाफट से, क्या बोलेंगे?
चौधरी साहब कह रहे फ्री वाली जैकेट कहाँ गई गुरुजी जो बुलेट के संग जो मिली? भैया बुलेट के संग कोई जैकेट नहीं मिलती यार, छह हजार रुपए की जैकेट खरीदी मैंने वो। <laughs> तुम्हें लगता सब कुछ फ्री का है। सूर्यदेव मंदिर की अगर हम बात करते हैं, और जगन्नाथ मंदिर आ गया प्यारे बच्चे, क्या बोलेंगे? ये बड़े इंपॉर्टेंट मंदिर है। अगर मैं बात करूं लिंगराज मंदिर की भी, तो यहाँ से देखो कुछ चीजें आप लोगों को लिखनी होंगी। तो कुछ चीजें क्या हैं कि जो जगन्नाथ मंदिर बनवाया, ये किसने बनवाया है? ये अनंत वर्मन ने बनवाया है। नोट करना, किसने? कलिंग शासक थे अनंत वर्मन, इन्होंने बनवाया है इसको, ठीक है। सूर्यदेव मंदिर, सूर्य मंदिर को हम क्या बोलते हैं? ब्लैक पैगोडा। हम सब करें इतनी बात को जानते हैं सारे बच्चे, ब्लैक पैगोडा इसको बोलते हैं सूर्य मंदिर को। और ब्लैक पैगोडा को बनवाया किसने प्यारे बच्चे? ये नरसिंह है। क्या बोलोगे? नरसिंह वर्मन प्रथम थे गंगवंश के, गंगवंश के शासक थे नरसिंह वर्मन प्रथम, ठीक है। और लिंगराज मंदिर की अगर बात करें, इसको किसने बनवाया? ययाति केसरी ने। सोमवंशी शासक थे एक, सोमवंश के एक शासक थे ययाति केसरी, तो इन्होंने बनवाया है आपका लिंगराज मंदिर को, ठीक है। इसको लिंगराज मंदिर को बनवाया है, ठीक है। बहुत बढ़िया, कोई दिक्कत इस बात में? आगे आएंगे। मुक्तेश्वर मंदिर, बोलो भी एक बार, मुक्तेश्वर मंदिर क्या बोलेंगे? मुक्तेश्वर मंदिर है आपका प्यारे बच्चे। राजा रानी मंदिर कहाँ पर है आपका? राजा रानी मंदिर कहाँ पर है भैया? हमारा उड़ीसा में स्थित है। कहाँ पर है? उड़ीसा में स्थित है। आराम से नोट करेंगे, एक बार ध्यान से देख लेंगे, फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं सारों को, उड़ीसा वालों को। तो उड़ीसा में एक तो क्या बोलोगे, जगन्नाथ मंदिर हो गया आपका, अनंत वर्मन ने बनवाया। सूर्यदेव मंदिर जिसको ब्लैक पैगोडा हम बोलते हैं, नरसिंह प्रथम ने बनवाया। लिंगराज मंदिर ययाति केसरी ने बनवाया है उड़ीसा में। मुक्तेश्वर राजरानी मंदिर है कहाँ पर? उड़ीसा में स्थित है। अब आते हैं भारत के शोध संस्थान पर। किस पर बोलेंगे? भारत के शोध संस्थान। तो जो शोध संस्थान है, शोध संस्थान में प्यारे बच्चे हम क्या बोलेंगे? सर जी असम के भी बताओ। वो प्यारे बच्चे पिछली कल की क्लास में कर दिए विक्रम कुमार जी, ठीक है। आगे आएंगे। तो शोध संस्थान से मतलब है जहां रिसर्च होती है उस चीज के लिए, जो हेडक्वार्टर है। क्या बोलेंगे? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। तो मैंने क्या बता रखा, कृषि में क्या लगता है? भारतीयों का दिल लगता है। यहाँ हम ट्रिक्स बना सकते हैं बड़े आसान से। कृषि में क्या लगता है? भारतीयों का दिल लगता है, ठीक है, क्योंकि कृषि में हमारे बहुत सारे लोग क्या हैं आप जानते हैं ना, सबसे ज्यादा लोग हमारे किस क्षेत्र में, वो कृषि में लगे हुए हैं। केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, गन्ने का बनाना गाना, गाना कितने हैं भैया, कितने गाने हैं? आप कहेंगे भैया लाखों गाने हैं, रोज दस बीस गाने रिलीज हो जाते हैं, ठीक है। आगे चलेंगे। केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान, आलू की सब्जी किससे बनाएंगे? शिमला के साथ में। क्या बताता हूं मैं हमेशा, गाजर से मत बना देना, गोभी नाम से कोई शहर नहीं होता, भिंडी नाम से कोई शहर नहीं होता। तो क्या बोलेंगे आप कि आलू की सब्जी किसके साथ? शिमला मिर्च के साथ। और केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान, जो वन है, वन हमको कैसे करने हैं प्यारे बच्चे? दूने करने हैं, दुगने करने होंगे वन हमको, अदरवाइज नहीं तो हमको फिर दिक्कत हो जाएगी। वन कैसे करने हैं हमको? डबल करने हैं, दून करने हैं, देहरादून। ऐसी केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान, और ईंधन के लिए प्यारे बच्चे हम क्या बोलेंगे आपसे कि ईंधन किस काम आता है? जलाने के काम आता है। क्या बोलेंगे? बोलेंगे भाई फटाफट से, ईंधन किस काम पे आता है? वो जलाने के काम पे आता है, ठीक है। नहीं, नॉर्थ ईस्ट के मंदिरों से क्वेश्चन नहीं आता आर के जायसवाल जी, नॉर्थ और साउथ मैंने आपको बता दिए हैं। जल गोड़ा, क्या बोलेंगे? जल ईंधन क्या काम करता है? जल। अब आप मुझे बताएं जलगोड़ा जो है ये हमारा किस स्टेट में स्थित है, कौन से स्टेट में स्थित है? जैसे लखनऊ आपका उत्तर प्रदेश में है, शिमला आपका हिमाचल प्रदेश में है, देहरादून आपका प्यारे बच्चे उत्तराखंड में है, तो जलगोड़ा आपका किस राज्य में है? बहुत बढ़िया, हाँ अपना शिवम वो काफी है प्यारे बच्चे। गलत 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 गलत, कई बच्चों का गलत आता हुआ, एक बच्चे का ठीक आया है झारखंड, झारखंड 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 वाले नीशू कुशवाहा जी, बाकी तुक्का लगा रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, झारखंड में। आगे आएगी जगह का नाम याद रखें, स्टेट नहीं पूछा जाएगा आपसे। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? नई दिल्ली। और नई दिल्ली में क्या है आपका? मुखर्जी नगर है, तो क्या कहते हैं? मौसी भी ज्ञान प्राप्त करने कहाँ गई है? दिल्ली। मुखर्जी नगर कोई भी पहुंच जाता है, कोई कोई बारह साल से पढ़ाई कर रहा है अपनी, कोई कोई पंद्रह साल से, कोई कोई घर से दुबक के रह रहा है, छह साल हो गए सिपाही परीक्षा निकली नहीं है तब भी वहां से नहीं आता, कहता अब बार मैं निकाल लूंगा। तो मौसी हैं कई, तो कई लड़की तो मौसी बन चुकी हैं वहां पढ़ते पढ़ते। मौसी समझ रहे हो, मौसी की उम्र की, मतलब उनकी जो बहन है उनके बच्चों की शादी हो गई है, लेकिन मौसी तैयारी कर रही है नई दिल्ली में, तो मौसी भी ज्ञान प्राप्त करने कहाँ? नई दिल्ली में। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क, क्या बोलेंगे? भाभा ट्राम्बे, क्या बोलोगे? भाभा परमाणु, परमाणु को क्या बोलते हैं भैया? परमाणु को एटम बोलते हो ना, तो ट्राम्बे में है, ये याद रख लेना थोड़ा, वो तो पूरा नाम भी उसका याद हो जाता है आसानी से, ट्राम्बे मुंबई में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान, डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? अगर जैसे मैं बोलूं आपका सिलेक्शन नहीं होगा तो आप कहेंगे फिर डेयरी करना, डेयरी समझते हो, फिर घर के तुम्हारे लिए भैंस लेके आएंगे और बोलेंगे अब तुम डेयरी करना, ठीक है। तो डेयरी कहाँ है? करनाल हरियाणा में। केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान, तो जो केंद्रीय तंबाकू के लिए, तंबाकू के लिए कहाँ पर है? राजमुंद्री में है। तो क्या बोलेंगे? राज, राज दरबार नाम का एक तंबाकू आता था बहुत पहले, तुम जानते होगे, राज दरबार, या ऐसा रख लेना जो राजा है उसका मुंह कैसा हो गया? बंदर के जैसा हो गया, जो सुंदर नहीं रहता है। जो लोग तंबाकू खाते हैं उनके दांत वांत लाल हो जाते हैं, एकदम से बेकार हो जाते हैं, है ना, मुंह पे ऐसा समझो स्किन फिट चेहरा हो जाता है उनका, सब दांत वांत ऐसे बाहर की तरफ दिखने लग जाते हैं उनके। क्या बोलोगे? जो राजा है, राजा का मुंह कैसा हो गया? बंदर के जैसा हो गया। केंद्रीय चमड़ा तो चमड़ा, चमड़े पर प्यारे बच्चे किसकी पॉलिश करते हैं हम? चेरी की। किसकी? चेरी कंपनी के आती है ना पॉलिश, जानते हो? चेरी, जैसे चमड़ा जैसे आप चेन्नई भी याद कर सकते हैं, बड़े आराम से याद हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत? आगे आएंगे। केंद्रीय औषधि, भारत देखो औषधियों का देश रहा है हमारा, यहाँ पर वैद्य हुए हैं, शल्य चिकित्सा दुनिया को हमने दी, सर्जरी जैसी चीजें, दवाइयाँ हमने लोगों को दी हैं। तो क्या बोलोगे? औषधि भारत में लाखों हैं। गाने कितने हैं भारत में? लाखों हैं। गाने कितने हैं? लाखों हैं। भैया जी देखो गाने के यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात आती है, जो गन्ना है ना, गन्ना अनुसंधान संस्थान, ये आपका हमेशा लखनऊ बोलना है, ठीक है। लेकिन गन्ना प्रजनन आए, एक बच्चा कह रहा कोयम्बटूर के लिए अगर बोले आप कुछ, तो गन्ने जो प्रजनन की बात आएगी, गन्ना प्रजनन के लिए, ठीक है, गन्ना प्रजनन केंद्र, तब हमको लिखना है कोयम्बटूर, ठीक है, कोयम्बटूर में हो गया है ये, क्या बोलेंगे? कोयम्बटूर में है गन्ना प्रजनन केंद्र, ठीक है, गन्ना प्रजनन केंद्र हो जाएगा, ठीक है जी। चलो भाई आगे आएंगे। भारतीय मौसम वेधशाला, तो मौसम वेधशाला कहाँ पर है? आपका पुणे में है, ठीक है। मौसम वेधशाला कहाँ पर है? हमारे वैद्य कैसे होते हैं? पूर्ण होते हैं। वैद्य कैसे होते हैं हमारे? पूर्ण होते हैं। हमारे हिंदुस्तान के वैद्य ऐसे नहीं थे, पूर्ण वैद्य थे, एकदम पूरे थे वो। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान अनुसंधान संस्थान, तो वनस्पति अनुसंधान संस्थान यानी जो बॉटनिकल रिसर्च के लिए है वो कहाँ पर है? पणजी में है। तो वनस्पति को किससे रिलेट करना? आप लोग पणजी से रिलेट करना, वन नहीं, वन तो देहरादून में है, तो इसको आप कर, कर लेना ऐसे याद, पणजी, या कर सकते हैं हम किसी तरीके से, पणजी। चलो कोई नहीं, हम्म, मेरे दिमाग में तो कुछ आया लेकिन मैं बताऊंगा नहीं तुमको। <laughs> आगे आएंगे, क्या बोलेंगे? राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र गुड़गांव, गुड़गांव में। तो मस्तिष्क किनका अच्छा रहता है? जो गुड़ खाते हैं, गांव के लोग हैं, शहरों खाते चिल्ली पटेटो, और शहर वाले प्लीज नाराज मत होना, ऐसे मैं तुम्हें बता रहा हूँ भैया, हेल्थ खराब होती है चिल्ली पटेटो, पानी के पटाखे, इन सबको खाने पर। जो खट्टी चीज़ है ना, है ना, जो प्रेगनेंसी के टाइम पे खाई जाती हैं, ये बड़ी नुकसानदायक होती है शरीर के लिए। तो ये गुड़ गाँव, गाँव के लोग क्या खाते हैं? गुड़ खाते हैं, उनका मस्तिष्क अच्छा रहता है, ठीक है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, चावल को आप चबाओगे, कच्चे चावल को कैसे करेगा? कट कट करेगा। उड़ीसा में स्थित है। कहाँ पर? उड़ीसा में स्थित है चावल कटक। बोलो एक बार, हाथ रख के बोलते रहना। औषधि के लिए लखनऊ, मौसम वेधशाला पुणे में है, केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान पणजी में है, मस्तिष्क के लिए गुड़गांव में, चावल के लिए कटक पे, और दलहन के लिए प्यारे बच्चे, दलहन के लिए और चीनी के लिए, इसको बोलते हैं दाल और चीनी के लिए कहाँ पर है? कानपुर में है।
क्या बोलोगे? दाल और चीनी के लिए कहाँ पर है? वो आपका कानपुर में है, ठीक है। आगे आता है भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग, एएसआई जिसको हम बोलते हैं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, कहाँ पर है? कोलकाता में। तो कोलकाता, तो पुरानी बात नहीं चल जाती, जैसे पुरानी बात कोई कर देती है, जब तुमने मुझको ऐसे कहा था तो मैंने तुम्हारा सपोर्ट किया था और फिर जब मेरी बारी आई तुमने मेरा साथ नहीं दिया, तो पुरानी बात करने लग जाती है, कहती तुम एक दिन उससे बात कर रहे थे, मैंने तुमको पकड़ लिया था, मैंने तुमको कुछ नहीं कहा था, लेकिन आज तुमने मुझको किसी से बात करते हुए पकड़ लिया तो तुम मुझको डांट रहे हो, ऐसे। तो पुरानी बातों पे क्या हो जाता है? पुरानी बातों पे फिर कॉल काटा, मतलब कॉल काट दिया, कोई पुरानी बात क्यों कर रहे हो, ऐसे कॉल काट दिया। <laughs> हल्दी अनुसंधान केंद्र, देखो हल्दी कब लगती है? जब तुम मिलना, मतलब तुम मिलना, जब कोई मिलने वाला है तभी तो हल्दी लगेगी भैया, या हल्दी ऐसी लग जाएगी मतलब शादी होने वाली है, नया जोड़ा बनने वाला है, तो तुम मिलना, तो क्या लगेगी फिर? हल्दी, जब तुम मिलोगे। ओके, केंद्रीय खनन और तेल अनुसंधान संस्थान, इंडियन स्कूल ऑफ माइन, तो जो खनन के लिए और तेल के लिए है, और Indian school of mine, mine बोलते हैं खनन को, यानी कि अगर तुम्हारे पास प्यारे बच्चे माइनिंग के और तेल के अनुसंधान के लिए, यानी आपके पास माइंस हैं, तेल के कुएं हैं, तो फिर तो आपके पास धन ही धन है, तो झारखंड का धनबाद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धनबाद हो जाएगा। कोई दिक्कत? क्या बोलेंगे? धनबाद हो जाएगा। वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद, क्या बोलते हैं इसको? Council of scientific and industrial research. ये प्यारे बच्चे कहाँ पर है? अडियार, चेन्नई में है। कहाँ पर है? अडियार। जैसे हमेशा कहते हैं क्या, अगर कोई वैज्ञानिक है या फिर कोई औद्योगिक बोले तो इंडस्ट्रियलिस्ट, कोई इसको बोलते हैं इंडस्ट्रियलिस्ट है, कोई जो उद्योगपति है, तो आप उससे क्या अड़ोगे? वैज्ञानिक से मत अड़ जाना, है ना। अभी तुम्हें सारी पीएच वैल्यू भी याद नहीं है, अभी तुम्हें बस दो चार पता है कि लार का पीएच मान, मूत्र का पीएच मान, दूध का पीएच मान, चार पांच पीएच मान तुमको याद है बस। तो क्या बोलेंगे? वैज्ञानिक से थोड़ी अड़ोगे, बिजनेसमैन से अड़ने के लिए अभी पैसा नहीं है अपने पास, तो क्या बोलेंगे? अडियार, ठीक है। और भारतीय पेट्रोलियम संस्थान क्या बोलोगे? वो देहरादून है। अब ऐसे है ना, किसी बिजनेसमैन से मैं तो अड़ सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ भी मेरे पास बहुत पैसा है, <laughs> तुम अभी तैयारी कर रहे हो, फिर तुम अड़ जाओगे जब तुम्हारे पास बहुत पैसा हो जाएगा। गड़बड़ मत कर देना बेटा पैसे के चक्कर में, कभी भ्रष्टाचारी हो जाओ, पकड़े जाओगे, मारे जाओगे, पूरी ज़िंदगी फिर सोचोगे काश मैं वो भ्रष्टाचार ना करता। आगे आएंगे भारतीय पेट्रोलियम संस्थान, पेट्रोल के रेट कैसे होते जा रहे हैं भैया? दूने होते जा रहे हैं, डबल, दूने, दुगने होते जा रहे हैं, दुगने होते जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ याद रख लेना प्यारे बच्चे, जो पेट्रोल और क्या बताया मैंने आपको, वन, वन भी क्या करने हैं हमको, दूने करने हैं, दो गुने करने हैं। क्या करने हैं? दो गुने करने हैं, ठीक है। आगे आगे केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय अनुसंधान संस्थान क्या बोलेंगे? केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान ये नई दिल्ली में है, नई दिल्ली में है। प्यारे बच्चे मुझे एक चीज़ पर डाउट हो रहा है, मेरे दिमाग में बार बार आ रही है ये बात भी जो बच्चा लिख रहा है, इसको मैं एक बार श्योर कर लेता हूँ, एक सेकंड रखना है ना, क्योंकि इसकी ट्रिक मैं क्यों नहीं बना पाया, क्योंकि बना पाया मुझे ऐसा याद है कि अगर हम बात करते हैं कि आमों की संख्या हमारे यहाँ लाखों है, वनस्पति की संख्या हमारे यहाँ लाखों है, तो केंद्रीय वनस्पति संस्थान हमारा कहाँ होना चाहिए? ये होना चाहिए हमारा प्यारे बच्चे लखनऊ में ये होना चाहिए। एक सेकंड का टाइम देना क्योंकि इसकी ट्रिक शायद इसी वजह से नहीं बन पाई, वो पता तो था। ठीक है भाई, लखनऊ में स्थित है। क्या बोलेंगे? लखनऊ में स्थित है। तो अब हम याद कर सकते हैं इसको आराम से कि वनस्पति भारत में कितनी है, वो लाखों है। औषधि भारत में कितनी है, वो लाखों है। गाने भारत में कितने हैं, वो लाखों हैं। ठीक है, कितने हैं? वो लाखों हैं। ठीक है, ये बात याद रखेंगे। खनन और तेल हो गया हमारा। केंद्रीय सड़क, तो पेट्रोल के क्या है, पेट्रोल के रेट भी क्या होते जा रहे हैं, दुगने होते जा रहे हैं। क्या होते जा रहे हैं? दुगने होते जा रहे हैं। ऐसे ही वन क्या है, हमको दुगने करने हैं। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान, तो प्यारे बच्चे ये कहाँ पर है? हमारा नई दिल्ली में है। ठीक है, क्या बोलेंगे? केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान वो कहाँ पर है? वो हमारा नई दिल्ली में है। बहुत बढ़िया, और बिल्कुल पार्टी मिलेगी, लेकिन जन्मदिन आज नहीं है मेरे दोस्त, कल है। <laughs> कल जो जो क्लास में आएगा उसको पार्टी मिलेगी। ठीक है, तो सड़क, तो भैया क्या बोलेंगे, जो सड़क है, सड़क पे अक्सर लोग क्या कर देते हैं, दिल छोड़ के आ जाते हैं। ठीक है, क्या बोलेंगे? नई दिल्ली क्या होते हैं, लोग सड़क पे अक्सर दिल छोड़ के आते हैं। ऐसा थोड़ी जंगल में दिल छोड़ दिया किसी ने, खेत में दिल छोड़ दिया, नहीं। अक्सर प्यार कहाँ होता है, वो सड़कों पे ही होता है। मतलब कोई अच्छा लगता है तो सड़क पे ही तो अच्छा लगता है, तो दिल कहाँ लगता है, सड़क पर। ऐसे ही भारतीयों का दिल कहाँ लगता है, कृषि में। और भैया ट्रैक्टर भी कहाँ आएगा, जहाँ खेती होगी वहीं ट्रैक्टर चलेगा। आगे आएंगे, राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान, तो जहाँ पर ग्रामीण विकास की बात आए, क्या रूरल डेवलपमेंट की बात आए, तो आपको याद रख लेना है ग्रामीण विकास बहुत जरूरी है। है आपके अंदर डर है, डर कि देश की तरक्की में क्या ग्रामीण विकास होना जरूरी है। हे सरकार डर इसका जरूरी है। सबसे पहले तो गांवों का विकास जरूरी है, क्योंकि उसी पर डिपेंड करती है इकोनॉमिक्स। केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान, खाद्य प्रौद्योगिकी की बात आएगी, खाने की बात आएगी, तो मसूर की दाल याद रख लेनी है। आइए तुमने काली वाली मसूर की दाल या नहीं आई होगी, ठीक है।
भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान, ठीक है। मसूर की दाल बनाने के नाम पे तुम्हें ये याद आएगा, अगर तुम लड़कियों से पूछोगे ना मसूर की दाल बनानी आती है, तो लड़की की, लड़कियों पे जो एक फेवरेट डिश आती है सबसे ज़्यादा बनानी, उसका नाम है मैगी। <laughs> मैगी का कोर्स कर रखा हो, जैसे समझो मैगी सीखने में बहुत लंबी कला हो कि भाई मैगी इनको बनानी आती है। किसी लड़की से पूछो तुम, और क्या मैगी, पोहा <laughs> और भी एक दो चीज़ होती है ऐसे कुछ, मैं मतलब ज़्यादा नाम पता नहीं है। क्या बोलोगे? मसूर हो जाएगा, खाद के नाम पर, खाने के नाम पे मसूर की दाल याद रख लेनी है, ठीक है। और भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान, भारतीय फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान वो कहाँ पर है? आपका पुणे में है, ठीक है। पूरे दिन फिल्म और टीवी देखता, पूरे दिन। जैसे आपके प्यारे बच्चे वैधशाला थी ना पूरे में, तो हमारे वैद्य कैसे थे? पूरे थे, पूर्ण थे एकदम। ऐसी फिल्म और टीवी देखता पूरे दिन। क्या देखता है? फिल्म और टीवी देखता है पूरे दिन, ठीक है जी। अच्छा जी, बहुत बढ़िया। एजी सिस्टर आप बना लेती हो, लकी मोरिया कह रहे बेटा पढ़ ले। भारतीय हीरा संस्थान, भारतीय हीरा संस्थान, ठीक है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ पर है? वो सूरत में स्थित है। तेरी सूरत ना हो जिस वो शीशा तोड़ देंगे हम। तो भैया सूरत किसकी, याद रख लेना, हीरा उसी के अच्छा लगेगा जिसकी सूरत अच्छी हो। अब पता चला सूरत अच्छी है नहीं और हीरे के चक्कर में लग रही है, कोई ऐसा मिल जाए जो डायमंड दिला देगा, गलत बात है, है ना। भारतीय विज्ञान संस्थान कहाँ पर है आपका? बंगलुरु में है। तो याद रख लेना, जो विज्ञान से मतलब है, जिनके पास ज्ञान अच्छा होगा, बंगलू उन्हीं के पास होंगे, बंगलू तो जिनका ज्ञान अच्छा है, ठीक है, जो वैज्ञानिक है उनके पास बंगलू होते हैं, ऐसे याद रख लो, ठीक है, बहुत बढ़िया। <clears throat> केंद्रीय भवन निर्माण संस्थान की बात करें प्यारे बच्चे हम, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की, तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन किससे होता है? रोडी से होता है। रोडी बदरपुरी तो चाहिए उसके लिए, रोडी समझते हो, बजरी जो होती है, छोटा पत्थर। केंद्र सरकार दिल्ली में सड़क बनवा रही है, ट्रिक सही है बाईस का, अच्छा ठीक है, बहुत बढ़िया। अरे ट्रिक तो कुछ भी बना लो। सनी देओल का गाना नहीं सुना तुमने? मैं दिल छोड़ आया, कहाँ दिल छोड़ के आया बताओ? मैं निकला और मोड़ आया और दिल छोड़ आया, तो सड़क पे ही तो निकला था वो भी, तो सड़क से दिल कैसी तरह से आप याद कर सकते हो। केंद्रीय भवन निर्माण संस्थान वो क्या है? वो रुड़की में है। केंद्रीय विष अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ में। देखो लखनऊ के कितने हो गए प्यारे बच्चे? औषधि, औषधि मैंने बोला आपसे, औषधि भारत में लाखों, वनस्पति भारत में कितनी? लाखों, ठीक है, गाने भारत में कितने? लाखों, और विष भारत में जहर भी कितने? लाखों। जैसे किसी का फोटो अपलोड होता है एकदम क्या कहते हैं भाई, एकदम जहर, एकदम जहर। लड़की का फोटो आ गया तो एकदम से उनका कतई जहर, इससे बड़ा जहर कोई है ही नहीं। तो क्या बोलोगे केंद्रीय विष, तो विष भी मतलब भारत में लाखों ही हैं, ठीक है।
आगे आएंगे, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली, अखिल भारतीय एम्स है, एम्स के बारे में आप जानती है, All India Institute of Medical Sciences कहाँ है आपका, क्या बोलेंगे, नई दिल्ली में। केंद्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान, चीनी लिख दिया उसको, तो ये भैया कहाँ पर है आपका, कानपुर में है। कहाँ पर है ये, कानपुर में स्थित है। तो दलहन के लिए याद रख लेना और चीनी के लिए याद रख लेना, ये दोनों कहाँ है, ये कानपुर में है, ठीक है। दालचीनी, ऐसा समझ लो ये चीनी है, उनके कान, उनके सुनाई नहीं आता उनको, चीनियों को, उनके कान पे जू नहीं रहती। केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान, तो नारियल, नारियल को कैसे कर, किया जाता है, कसकर फोड़ा जाता है, कसकर फोड़ोगे तब फूटेगा वो। तो कासरकोड कहाँ पर है आपका प्यारे बच्चे, केरल में है। डीजल के लिए डीजल लोकोमोटिव ये कहाँ पर है, वाराणसी में है। क्या बोलोगे, डीजल लोकोमोटिव कहाँ पर है, वाराणसी में है। केंद्रीय नमक और रसायन अनुसंधान संस्थान, भाव, नमक के भाव ज़्यादा बढ़ते नहीं है, ठीक है, और लगभग ऐसे ही रहते हैं। तो गुजरात के भावनगर में है हमारा नमक और रसायन अनुसंधान संस्थान, ठीक है। तो नमक के भाव मतलब बढ़ते हैं, ऐसा नहीं है कि कभी बढ़े नहीं है, बढ़े लेकिन ना के बराबर, ऐसा नहीं है पेट्रोल भाग गया, डीजल भाग गया, तो इसके भाव बहुत कम बढ़ते हैं, ठीक है। केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, ठीक है, क्या बोलेंगे, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान। अभी मैंने डेयरी बताया आपको, तो मैंने क्या बोला, सिलेक्शन नहीं होगा तो फिर डेयरी करना। तो डेयरी कहाँ है, करनाल में है डेयरी के लिए। भैंस के लिए कहाँ पर है वो प्यारे बच्चे, हिसार में है। कहाँ पर है, हिसार में है, ठीक है। और आगे चलेंगे, केंद्रीय आम शोध संस्थान, आम भी भारत में कितनी प्रजाति हैं, आम की बहुत सारी प्रजाति हैं, ठीक है। आम कहाँ पर है, लखनऊ में। प्लाज्मा अनुसंधान केंद्र ये गांधीनगर में है। प्लाज्मा, आज माँ कौन है, आज कोई अपनी माँ को नहीं पूछता भाई, आज के टाइम पे तो जो माँ है वो गांधी है, मतलब जिसके पास नोट है तो वही माँ है सबकी, है ना। केंद्रीय ट्रैक्टर अनुसंधान संस्थान, तो खेती कहाँ होती थी, खेती नई दिल्ली में, तो ट्रैक्टर क्या वहाँ पुरानी दिल्ली में चलाओगे, ट्रैक्टर भी तो कहाँ चलेगा भैया, नई दिल्ली में ही ट्रैक्टर चलाना है। ओके, आगे आएंगे। केंद्रीय लीची अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पर है, मुजफ्फरपुर में है, बिहार में। और भारत का लगभग पैंसठ प्रतिशत लीची कहाँ से, मुजफ्फरपुर से। अकेला सबसे ज़्यादा लीची उत्पादन करने वाला जिला है ये। तो क्या बोलेंगे, ये मुजफ्फरनगर का बिहार में हो जाएगा लीची। केंद्रीय कपास कौन पास करेगा, रास्ते में नाग दिख गया, लड़के तो ये लड़के बहादुर होते हैं तो वो बड़े आराम से जा सकते हैं, कितने नाग घूम रहे हो, सांप वाप घूम रहे हो, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, लड़के तो ऐसे ही चलते रहते हैं। लेकिन लड़की अगर बहुत सारी इकट्ठी भी हो गई और सामने रोड पे एक नाग आ गया तो लड़कियों में चहल पहल हो जाएगी, कौन पास करके जाएगा, मतलब कौन पास करेगा, आगे नाग है, ठीक है।
राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र, राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ पर है? ये आपका गाजियाबाद में है, ठीक है, गाजियाबाद में है। क्या बोलेंगे? गाजियाबाद में। तो जैविक से जीवन नाम याद आता है और जिया भी नाम याद आता है। क्या नाम आता है? जिया। तो राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ पर है? ये गाजियाबाद में है। कहाँ है? बहुत बढ़िया। क्या बोलेंगे? राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ पर है? गाजियाबाद में है। एक लड़का कह रहा है, लड़का पता नहीं लड़की कह रहा है, गर्ल्स तो खुद नागिन होती हैं। ये क्या बात कही है तुम? नहीं, ऐसा नहीं है, गलत कह रहे हो तुम। इसका फोटो दिखाओ दोबारा मुझे, छोटे से हम फोटो दिख जाएगा, नहीं दिखेगा इसका। दो चश्मे भी लगा रखे हैं इसने, वाइट है ब्लैक है? ओके, कोई दिक्कत नहीं, लग भी ऐसे ही रहा देखने में थोड़ा सा। लड़कियां नागिन होती हैं, खुद की शक्ल बछड़े के जैसी है। बताओ भाई आगे फटाफट से। प्रधान भाटी एकदम सही, मीरा, चांदनी। केंद्रीय तिलहन अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? तिलहन। तो दलहन का कहाँ था प्यारे बच्चे? कानपुर में था। और केंद्रीय तिलहन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पर है? ये कहाँ पर है? हैदराबाद में है। कहाँ पर है? हैदराबाद में है। हे डर, ये तेल निकाल देंगे, हे डर, ऐसे नहीं कहता मैं मारते मारते तेल निकाल दूंगा, हे डर थोड़ा सा। तो हैदराबाद में एक तो ग्रामीण विकास मैंने बताया आपको कि गाँवों का विकास करना जरूरी है, उससे डरना है, हे डर। और ऐसे ही हैदराबाद में प्यारे बच्चे केंद्रीय तिलहन अनुसंधान संस्थान है। ओके, नेक्स्ट आगे आएंगे। राष्ट्रीय बाल भवन कहाँ है? ये आपका नई दिल्ली में है, याद रखेंगे हमेशा, ठीक है। नहीं, नई दिल्ली में है। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कहाँ पर है? ये आपका नई दिल्ली में है। क्या बोलेंगे? ये नई दिल्ली में है। हिमालय वन अनुसंधान केंद्र ये शिमला में। देखो केंद्रीय वन अनुसंधान केंद्र जो है प्यारे बच्चे वो हमारा देहरादून में है, लेकिन हिमालय वन अनुसंधान केंद्र जो है वो शिमला में है। कहाँ पर है? वो शिमला में है। रक्षा प्रबंधन संस्थान ये कहाँ पर है प्यारे बच्चे? ये सिकंदराबाद में है। ऐसे कर सकते हैं कि हमको अपने देश के रक्षा प्रबंधन के लिए सिकंदर से बचना चाहिए था, तो सिकंदराबाद, ये वाला सिकंदराबाद नहीं रहे बुलंदशहर वाला किलो का भी, ये आंध्र प्रदेश वाला है, ठीक है। राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एनडीए जिसको हम बोलते हैं, नेशनल डिफेंस एकेडमी, ये खड़गवासला पुणे में है। कहाँ पर है? ये खड़गवासला पुणे में है, ठीक है। याद रख लेना एनडीए का हर जवान जो जाएगा वो खड़ा रहेगा देश सेवा में, तो खड़गवासला। ओटीए है, ओटीए आप लोग जानते होंगे कि भाई सेना में जाने के लिए, आर्मी एयरफोर्स और नेवी में जाने के लिए जो आपको यूपीएससी एग्जाम कराता है, ट्वेल्थ लेवल पर कौन है? वो एनडीए है। ऐसे ही एक होती है आपकी आईएमए, इंडियन मिलिट्री एकेडमी, ठीक है, और ऐसे ही ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी, ये आपका जो सीडीएस में लोग सेलेक्ट होते हैं उनको ट्रेनिंग कराती है। तो क्या बोलेंगे? वो चेन्नई हो गया। साहित्य अकादमी ये कहाँ पर है? नई दिल्ली में है, जहाँ से साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिए जाते हैं।
ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? थाने में, महाराष्ट्र में। ऊन अनुसंधान संस्थान। मुकेश यादव कह रहे हैं sir where I get PDF of this class. मेरे दोस्त you can get this on Rojgar with Ankit platform. We क्या बोलते हैं उसको? <laughs> चलो मेरी अंग्रेजी थोड़ी कमज़ोर है, मैं तुम्हें नहीं बताता अभी। भैया रोजगार विद अंकित पर आप जाएंगे, जो हमारी एप्लीकेशन है उसमें you can get the folder by name of चयन बैच, then you can download the PDF of this class. Okay बड़ी, चलो ठीक है। क्या बोलोगे? थाने। एक बड़े मस्ती वाले बच्चे हैं, तेरे तेरे चेहरे में मेरा नूर होगा, फिर तू ना मुझसे कभी दूर होगा। सोच क्या खुशी मिलेगी, सोच क्या खुशी मिलेगी जान उस पल, तेरी मांग में मेरे नाम का जब सिंदूर होगा। <laughs> बहुत बढ़िया, आ जाओ। क्या बोलेंगे? ऊन अनुसंधान संस्थान बीरबल साहनी इंस्टीट्यूट क्या है? वो लखनऊ है। क्या बोलोगे? वो लखनऊ में है, Birbal Sahni. Hindustan shipyard limited, Hindustan shipyard limited कहाँ पर है? ये विशाखापट्टनम में है। हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड हमेशा याद रखेंगे। भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण, क्या बोलेंगे? भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण, ये नोएडा में है। कहाँ पर है? नोएडा में है। भारतीय मानक ब्यूरो, जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स है, इसको बीआईएस के नाम से जानते हैं हम, नई दिल्ली में। ठीक है। राष्ट्रीय दृष्टिहीन संस्थान कहाँ पर है प्यारे बच्चे? वो देहरादून में है। क्या बोलेंगे? वो देहरादून में है। ठीक है, देहरादून में है। केंद्रीय नारियल अनुसंधान संस्थान कयामकुलम, ये गलत लिखा हुआ है। ठीक है। राष्ट्रीय कैंसर अनुसंधान संस्थान ये झज्जर हरियाणा में है। ठीक है, ये कहाँ पर है आपका? कासरकोड में है। तो राष्ट्रीय कैंसर संस्थान कहाँ पर है? ये झज्जर हरियाणा में स्थित है। ओके, बहुत बढ़िया। <laughs> तो अपना ख्याल रखें भैया, बहुत सारा, बहुत अच्छे से पढ़ते रहें, और आपके जो सुझाव हैं बाकी बचे हुए क्लासेस में आपके लिए लेकर के आऊँगा। कल हम लेके आने वाले हैं एक बहुत महत्वपूर्ण सा टॉपिक और केंद्र सरकार की कुछ प्रमुख योजनाएं। ठीक है, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो तो अपना ख्याल रखो, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।